एक अनार सौ बीमार। जी हां, हजारीबाग संसदीय सीट पर इन दिनों यह कहावत बिल्कुल फीट बैठ रही है। आगामी लोकसभा चुनाव में हजारीबाग लोकसभा सीट पर उम्मीदवारी को लेकर शायद सबसे ज्यादा खींचतान देखने को मिल सकती है। बीजेपी और कांग्रेस दोनों में ही दावेदारों की संख्या बढ़ गई है। उधर आजसू ने भी इस सीट को लेकर ताल ठोकना शुरू कर दिया है। इससे बीजेपी की परेशानी और बढ़ गई है। हालांकि यह बीजेपी की सीटिंग सीट है, फिर भी बीजेपी नेताओं के माथे पर बल पड़े हुए हैं। आजसू पार्टी गिरिडीह के सांसद चंद्रप्रकाश चौधरी को इस बार हजारीबाग से चुनाव लड़ाना चाहती है, क्योंकि उनके पास गिरिडीह सीट के लिए एक और दावेदार है। हजारीबाग के बीजेपी सांसद Jayant Sinha का पार्टी के अंदर दबदबा रहा है, इसलिए इस सीट को हासिल करना आजसू पार्टी के लिए आसान नहीं होगा। परंतु अमित शाह के साथ सुदेश महतो की नजदीकियों को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। हालांकि इस बार Jayant Sinha को बीजेपी के अंदर से भी चुनौती मिल रही है। jharkhand में हजारीबाग संसदीय क्षेत्र हमेशा ही चर्चा के केंद्र में रही है। यशवंत सिन्हा की ये परंपरागत सीट मानी जाती रही है। अटल आडवाणी के जमाने में पूर्व केंद्रीय मंत्री यशवंत सिन्हा का यहाँ क्रेज रहा है। फिर उनके पुत्र Jayant Sinha के पास यह सीट आ गई। Jayant Sinha ने 2014 के लोकसभा चुनाव में जीत हासिल की और केंद्र में मंत्री भी बने। इस बीच यशवंत सिन्हा ने बीजेपी से दुनिया बना ली। 2019 के चुनाव में दूसरी बार Jayant Sinha ने चुनाव में जीत हासिल की, मगर इस बार वे मंत्री नहीं बन सके। 2014 के चुनाव में Jayant Sinha 2 लाख के अंतर से जीते, तो 2019 में चार लाख उनासी हजार से अधिक अंतर से वह जीते। पर विभिन्न कारणों से इस बार बीजेपी के टिकट पर यहां से नए चेहरे की चर्चा तेज हो गई है। इसके बाद से ही इस सीट पर एनडीए में शामिल आजसू पार्टी ने नजर गड़ा दी है। बता दें कि 2019 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी और आजसू पार्टी गठबंधन को राज्य की 14 में से 12 सीटों पर जीत हासिल हुई थी। इस चुनाव में बीजेपी ने आजसू पार्टी के लिए सिर्फ गिरिडीह सीट छोड़ी। 13 सीटों पर बीजेपी उम्मीदवार चुनाव मैदान में थे। इस गठबंधन का बीजेपी को फायदा मिला। बीजेपी के 13 में से 11 उम्मीदवार विजयी रहे, जबकि गिरिडीह संसदीय सीट पर से आजसू पार्टी प्रत्याशी चंद्रप्रकाश चौधरी भी बीजेपी के सहयोग से विजयी रहे। 5 साल के बाद अब आजसू पार्टी और बीजेपी नेता सीट की अदला बदली करने पर विचार कर रहे हैं। दोनों दलों के नेता इस बदलाव में अपने फायदे को तलाश कर रहे हैं। हजारीबाग संसदीय सीट के रामगढ़ विधानसभा सीट से चंद्रप्रकाश चौधरी 3 बार विधायक रहे हैं।
अभी यहां चंद्रप्रकाश की पत्नी और आसू पार्टी की सुनीता देवी विधायक हैं। वहीं हजारीबाग संसदीय क्षेत्र के बड़कागांव और मांडू विधानसभा चुनाव में भी पिछले चुनाव में आसू पार्टी ने दमदार उपस्थिति दर्ज कराई थी। यही कारण है कि चंद्रप्रकाश चौधरी अपनी परंपरागत सीट की ओर से लड़ना चाहते हैं। इतना ही नहीं, 2004 के लोकसभा चुनाव में वह हजारीबाग संसदीय सीट से चुनाव लड़ चुके हैं। हालांकि तब उन्हें शिकस्त मिली थी। गिरिडीह सीट का पांच बार प्रतिनिधित्व कर चुके बीजेपी के पूर्व सांसद रविंद्र पांडे भी चाहते हैं कि आसू पार्टी के हजारीबाग शिफ्ट हो जाने से वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में उनका रास्ता खुल जाएगा। हजारीबाग सीट से भले ही आसू पार्टी की ओर से अपनी दावेदारी की जा रही है, लेकिन केंद्रीय नेतृत्व के सामने Jayant Sinha भी कमजोर नहीं है। पार्टी के अंदर उनकी पहचान वित्तीय मामलों के जानकार के रूप में है। वरिष्ठ नेताओं से उनकी नजदीकी है। केंद्रीय नेतृत्व उन्हें वित्तीय मामलों में बड़ी जिम्मेदारी देती रही है। Jayant Sinha बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के भी करीबी माने जाते हैं। ऐसे में पार्टी के कुछ नेताओं का मानना है कि Jayant Sinha का पत्ता काटना आसान नहीं होगा। वैसे हजारीबाग सदर के बीजेपी विधायक मनीष जायसवाल, मांडू विधायक जेपी पटेल और पूर्व विधायक manoj yadav भी इस सीट पर अपनी दावेदारी पेश की है। पूर्व कांग्रेस विधायक और मौजूदा बीजेपी नेता manoj yadav की नजर हजारीबाग के अलावा चतरा सीट पर भी है। पूर्व सांसद यदुनाथ पांडे भी ताल ठोक रहे हैं। इसके अलावा आईएएस कोचिंग चलाने वाले के मिश्रा भी हजारीबाग सीट से बीजेपी टिकट के तलबगार हैं। इधर सीट पर आईएनडीआईए गठबंधन में कांग्रेस की दावेदारी मजबूत मानी जा रही है। हालांकि हजारीबाग के पूर्व सांसद और भाकपा के पूर्व राज्य सचिव भुवनेश्वर मेहता की ओर से भी मजबूती से अपनी दावेदारी पेश की गई है, लेकिन उनकी उम्र और राजनीतिक सक्रियता में कमी की वजह से उनके दावेदारी पर सवाल उठ रहा है। वर्ष 2014 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस ने इस सीट से गोपाल साहू को उम्मीदवार बनाया था, लेकिन वे Jayant Sinha के सामने कहीं टिक नहीं पाए। इसके पहले 2014 में पूर्व विधायक सौरभ नारायण सिंह उम्मीदवार थे। सौरभ नारायण रामगढ़ राजा परिवार से आते हैं। उनके परिवार का इस पूरे इलाके में कई दशक तक दखल रहा है।
उनके परिवार से राम नारायण सिंह, ललिता राज लक्ष्मी और बसंत नारायण सिंह सांसद बनते रहे हैं। लेकिन फिलहाल सौरभ नारायण सिंह कांग्रेस और hazaribagh दोनों की राजनीति से दूर हैं। इस बीच पूर्व मंत्री योगेंद्र साव जेल से बाहर निकलने के बाद लगातार अपनी बेटी amba prasad के लिए लॉबिंग कर रहे हैं। amba prasad बड़कागांव विधानसभा क्षेत्र की कांग्रेस विधायक है और hazaribagh क्षेत्र में amba prasad काफी लोकप्रिय है। इसके अलावा कांग्रेस के कई और नेता भी इस सीट पर टकटकी लगाए हैं। रामगढ़ की पूर्व कांग्रेस विधायक ममता देवी भी इस सीट पर जोर आजमाइश करने को तैयार बैठी हैं। कुल मिलाकर यह कहा जा सकता है कि एक अनार और सौ बीमार।